आगे हम सब देखते हैं कैकरॉट एंड वीस ट्रेनिंग करते रहते हैं एंड फाइनली वो दिन आ जाता है जिसका हम सबको इंतजार था। बीरस के पैलेस में टाइम बम एक्सप्लोड होने लगते हैं एंड बीरस फाइनली उठ जाते हैं। बीरस रेडी होते हैं, अपने पैलेस से बाहर आते हैं, कैकरॉट को देखते हैं। बीरस को फील हो चुका था कैकरॉट सच में एक बहुत पावरफुल वॉरियर है, पर स्टिल उनको ये नहीं लगा था कैकरॉट उनका टफेस्ट राइवल होगा। बीस बीरस को बताते हैं कैकरॉट सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट सीएन बन चुका है, पर बीरस को इस बात से ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। बीरस सभी सेंस को जानते थे, सभी सेंस काफी वीक थे, तो सेंस में सबसे ऊपर जाना कोई बड़ी बात नहीं थी। बीरस बोलते हैं मैं तुझे मारने के इरादे से इस बैटल में उतरूंगा और अगर तुझे जीना है तो तुझे भी यही करना होगा। कैकरॉट को लगा था ये एक फ्रेंडली बैटल होने वाला है, पर वो गलत था। फाइनली बीरस एंड कैकरॉट का बैटल स्टार्ट होने वाला होता है। सबसे पहले Kakarot super Saiyan god form में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। बीरस इस ट्रांसफॉर्मेशन को देख के इंप्रेस हो जाते हैं। उन्हें लगा था सेंस बस बड़े बंदर बन सकते हैं, उनके पास और कोई ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होती, पर कैकरॉट ने बीरस को गॉड लेवल की पावर दिखाई थी। फाइनली बीरस एंड कैकरॉट का बैटल शुरू हो जाता है। दोनों काफी सारे ब्लोस एक्सचेंज करते हैं। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे दोनों की पावर इक्वल लग रही थी। बीरस कैकरॉट की पावर से काफी इंप्रेस हो रहे थे। Then Kakarot इस बैटल को डोमिनेट करने लग जाता है। बीरस कैकरॉट के सभी अटैक्स को डॉज कर रहे थे, पर कैकरॉट एक पंच मारता है बीरस के फेस पे, जिसकी वजह से बीरस पीछे लॉन्च हो जाते हैं। बीरस खुद को संभालते हैं, कैकरॉट की तरफ बढ़ते हैं। इस पर बीरस एक हिट देते हैं कैकरॉट को, पर कैकरॉट काफी जल्दी रिकवर करता है। अगेन वापस से बीरस की तरफ आता है, एक और हिट देता है बीरस को। अभी बीरस हकाई बॉल प्रिपेयर करने लग जाते हैं एंड बोलते हैं ये खेल अच्छा था, पर एक गॉड को हराने के लिए और ताकत चाहिए होती है। बीरस हकाई एनर्जी यूज करने वाले थे, पर अचानक से वो कुछ नोटिस करते हैं एंड कंप्लीटली शॉक हो जाते हैं। उन्हें नहीं लगा था एक मॉर्टल ये टेक्निक अचीव कर सकता है, एक ऐसी टेक्निक जिसको अचीव करने में गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन के भी पसीने छूट जाते हैं। कैकरॉट बीरस के सामने से गायब हो जाता है। बीरस पीछे देखते हैं कैकरॉट अपनी यूआई स्टेट में था। कैकरॉट का आउटफिट बदल के गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन का आउटफिट आ चुका था। बीस को पहले से पता था ये बैटल डिसाइड करेगा यूनिवर्स सेवन का गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन कौन बनने वाला है, इसलिए भी इसने पहले से सब तैयारी करके रखी थी। बीस ग्रैंड पीस के पास होके आए थे, उन्हें इस बैटल के बारे में सब कुछ बताया था। ग्रैंड पीस ने परमिशन दे दी थी बीस को, जो भी इस बैटल में जीतेगा वो यूनिवर्स सेवन का अगला गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन होगा। कैकरॉट अपनी पावर इंक्रीज करता है, अपना सबसे पावरफुल अटैक यूज करता है बीरस में और एक ही हिट में बीरस को खत्म कर देता है, जिसका मतलब है कैकरॉट बनेगा यूनिवर्स सेवन का अगला गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन। बीरस के इस बैटल को हारना यूनिवर्स सेवन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। बीरस अपना ज्यादा टाइम सोने और खाने में निकालते थे, जिसकी वजह से यूनिवर्स सेवन का मॉर्टल लेवल बहुत बेकार हो चुका था। पर अभी यूनिवर्स सेवन का गॉड था गोकू, जो भी इसकी गाइडेंस में बड़ा हुआ था, जिसे अच्छे बुरे की समझ थी, तो गोकू एक परफेक्ट गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन होने वाला था यूनिवर्स सेवन के लिए। बीरस को हराने के बाद गोकू अपनी नॉर्मल स्टेट में आ जाता है एंड सोचने लगता है यूनिवर्स को कैसे इंप्रूव किया जाए एंड फीस गोकू को समझाने लगते हैं गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन की ड्यूटीज क्या होती हैं। Because angels का ये भी काम होता है वो गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन को गाइड करे जिससे यूनिवर्स में बैलेंस बना रहे। एंजल्स डायरेक्टली किसी काम में इन्वॉल्व नहीं हो सकते, पर इनडायरेक्टली उनका भी ये काम होता है। सबसे पहले कैकरॉट एंड वीस सुप्रीम काई के प्लेनेट पे जाते हैं। गोकू सुप्रीम काई से यूनिवर्स की सिचुएशन के बारे में पूछता है एंड सुप्रीम काई बताते हैं इस पॉइंट ऑफ टाइम पे यूनिवर्स के लिए सबसे बड़ा खतरा है फ्रीजा। फ्रीजा का नाम सुनते ही कैकरॉट को विचीटा की बात याद आ जाती है। विचीटा भी तो यही चाहता था कैकरॉट फ्रीजा को खत्म करे और अभी तो फ्रीजा को खत्म करने की वजह भी मिल चुकी थी। सुप्रीम काई आगे बताते हैं फ्रीजा के अलावा एक और बड़ा खतरा है जिसका खत्म होना जरूरी है। बाबीडी जल्दी माजिन बू को जगाने वाला है। माजिन बू ने पहले भी यूनिवर्स में काफी तबाही मचाई है, तो उसका खत्म होना भी जरूरी है। इन दोनों के खत्म होने के बाद यूनिवर्स में कुछ शांति आएगी और सुप्रीम काई अपना काम अच्छे से कर पाएंगे। कैकरोट एंड वीस सीधा जाता है फ्रीजा की स्पेसशिप में। कैकरोट फ्रीजा की तरफ बढ़ने लगता है। जो भी सोल्जर कैकरोट के रास्ते में आता कैकरोट उसको खत्म करके आगे बढ़ने लगता। कैकरोट फ्रीजा के सामने आ जाता है। फ्रीजा कंफ्यूज हो जाता है बिकॉज कैकरोट ने गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन का आउटफिट लगाया था, पर गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन तो बीरस थे, तो फिर वो कहाँ गए। फ्रीजा पूछता है तू कौन है और मेरी स्पेसशिप में कैसे आ गया। गोकू बताता है वो यूनिवर्स सेवन का न्यू गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन है, उसने बीरस को मार दिया एंड उसके बाद वो न्यू गॉड बन गया। फ्रीजा को इस बात पे यकीन नहीं होता, बीरस जैसे डीटी का मारा जाना वो भी एक सीएन के हाथों, इस बात पे फ्रीजा विश्वास ही नहीं कर पा रहा था। कैकरोट पूछता है क्या तू विजीटा को जानता है। फ्रीजा इस बात पे रिप्लाई करके बताता है डिपेंड करता है आप किसकी बात कर रहे हो, मैं चार विजीटा को जानता हूँ पर मिला बस दो से हूँ। कैकरोट इस बात पर रिप्लाई करता है जिस विजीटा को मैं जानता हूँ वो बहुत बुरा था, पर उसके अंदर प्राइड थी, वही प्राइड जिसको तूने पैरों तले मसल दिया और उसकी आखिरी इच्छा थी मैं तुझे खत्म करूँ। फ्रीजा अपनी फाइनल फॉर्म में ट्रांसफॉर्म होकर कैकरोट पे अटैक करने के लिए बढ़ता है। कैकरोट फ्रीजा के अटैक को काफी आराम से डॉज कर लेता है, देन फ्रीजा के सर को पकड़ता है एंड उसको जमीन पे हिट कर देता है। फ्रीजा को लगा था यही उसका अंत है। कैकरोट बोलता है ये उन सभी सीएंस के लिए जिसे तूने मारा था। कैकरोट एक बहुत ही पावरफुल पंच मारता है फ्रीजा के पेट में एंड फ्रीजा भी यहाँ पे मारा जाता है। फ्रीजा को खत्म करने के बाद कैकरोट एंड वीस वहां से चले जाते हैं। फ्रीजा की बॉडी अभी भी शिप में पड़ी थी। बाबिडी अपने मैजिक को यूज करता है और अपने फ्लोर को फ्रीजा के स्पेसशिप से कनेक्ट कर देता है। बाबिडी फ्रीजा की एनर्जी कलेक्ट करने लगता है। बाबिडी ने ऑलरेडी काफी सारी एनर्जी कलेक्ट करके रखी थी और अभी फ्रीजा की एनर्जी के बाद माजिन बू फाइनली बाहर आ सकता था। कहानी आती है कैकरोट एंड वीस पे। Kakarot and Whis super dragon balls को कलेक्ट कर रहे थे। इन बॉल्स को कलेक्ट करके यूनिवर्स में काफी कुछ वापस लाया जा सकता था। वीस ने कैकरोट को इन बॉल्स के बारे में बताया था। बस प्रॉब्लम ये थी चांपा एंड वार्डोस भी सुपर ड्रैगन बॉल्स को कलेक्ट करने में लगे थे। अभी ड्रैगन बॉल्स को कलेक्ट करते करते Whis and Kakarot, Champa and Vados आमने सामने आ जाते हैं। चांपा देखता है यूनिवर्स सेवन में new god of destruction appoint हो चुका है। कैकरोट चांपा से पूछता है तुम सुपर ड्रैगन बॉल से क्या विश करोगे। चांपा बताता है उसने अभी तक नहीं सोचा। चांपा पूछता है मेरा भाई बीरस कहाँ गया, पर कैकरोट उसको नहीं बताता एंड वीस से कहता है वीस वार्डोस से बात करे एंड उन्हें समझाए हमें सुपर ड्रैगन बॉल्स क्यों चाहिए। वीस चांपा एंड वार्डोस को बताते हैं उन्हें सुपर ड्रैगन बॉल्स चाहिए अपने यूनिवर्स को और अच्छा बनाने के लिए और ग्रैंड पीस और सेनो भी यही चाहते हैं। चांपा एंड वार्डोस मान जाते हैं। कैकरोट एंड वीस को सभी ड्रैगन बॉल्स मिल जाती है। दोनों गॉड्स एंड दोनों एंजल्स अपने रास्ते चले जाते हैं।